प्यार करना और फिर किसी रिष्टे में बंदना दो अलग-अलग बाते हैं फिर उस रिष्टे को निभाना भी एक बड़ी चुनौती होती है कई बार आपसी समझ होती है और रिष्टा ता उम्र चल जाता है जबकि कई बार छोटे-छोटे सी बातों पर भी रिष्टे तूट जाते हैं इन सब की बीच आज हम आपको एक ऐसा मामला बताने जा रही है जो आपको थोड़ा सा हैरान करेगा लेकिन फिर आप भी कहेंगे कि इस मामले में एंडिंग ऐसे ही होनी चाहिए थी दरसल मामला कनाडा का है कनाडा के ओंटोरियों में रहने वाली 23 साल की बिटनी जैक्स लंबे वक्त से एक शक्स के साथ रिलेशन्शिप में थी ये रिष्टा काफी मजबूत था लेकिन इसी दौरान बिटनी का वजन बीच में आया और पार्टनर ने उन्हें हमेशा के लिए छोड़ दिया हालात ऐसे हो गए कि बिटनी ने अपने रिष्टे को हमेशा के लिए खत्म कर दिया पार्टनर के दौरा वजन कम करने का दबाव डालने की वज़ह से बिटनी में आत्म विश्वास की कमी आ गई थी इसी बीच फेस्बुक के जरिये बिटनी जैक्स की मुलाकात मैट से हुई दोनों के बीच दोस्ती हुई और फिर ये दोस्ती प्यार में बदल गई इस कपल ने बताया कि पहली नजर में ही दोनों एक दूसरे को दिल दे बैठे थे दिलचस्प बात ये है कि मैट ने बिटनी को उसी रूप में अपनाया जिस रूप में पुराने बॉइफ्रेंड ने उन्हें छोड़ दिया था मैट का वजन बिटनी के मुकाबले बेहत कम है मैट बिटनी के सामने बिलकुल आधे लगते हैं हाला कि इसको लेकर दोनों एक दूसरे पर तंज भी कसते हैं लेकिन एक दूसरी के साथ ही रहना पसंद करते हैं अपने नए रिलेशन्शिप को लेकर बिटनी ने कहा कि पहले वो काफी संकोच कर रही थी जाहिर तोर पर उन्होंने कहा कि उनका वजन 117 किलो था लेकिन मैट ने उन्हें भरोसा दिलाया कि उन्हें उनके शरीर से नहीं बलकि उनके दिल से प्यार है बहराल ये खबर हर उस शक्स के लिए सीख है जो बाहरी सुंदर्ता को देख कर किसी से प्यार करते हैं ये खबर और ये लव स्टोरी आपको कैसी लगी कमेंट करके हमें जबू पताएं